Hello students, Maharashtra state की 85 परसेंट स्टेट कोटा का cut off allotment result declare किया जा चुका है। इस वीडियो में आपको category wise cut off के बारे में आपसे बात करूंगा कि क्या category वाइज यहाँ पे कट ऑफ रहा, मेल कैटेगरी और फीमेल कैटेगरी में भी यहाँ पे क्या कट ऑफ रहा है। सबसे पहले अगर बात करें अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तो मेल का जो क्लोजिंग रैंक रहा वहाँ पे 581 मार्क्स पे आपको बंद हुआ कॉलेज। रैंक की बात करें तो 29520 सेम आपका फीमेल का यहाँ पे बंद हुआ, लेकिन अगर बात करें कि रैंक की फीमेल कैटेगरी में तो आपका 2975 बन पे रहा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए आपके 573 मार्क्स 573 मार्क्स रहे मेल और फीमेल कैटेगरी में, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है रैंक में thirty two thirty four thousand two hundred and eighty और thirty four thousand two hundred and nine. OBC category के लिए बात करें तो 572 marks for male and 573 marks for female candidates के लिए यहाँ पे क्लोजिंग मार्क्स रहे। रैंक की बात करें तो 34,566 एंड 34,491। वहीं पे एससी कैटेगरी के लिए मार्क्स की बात करें तो 491 एंड 492 मार्क्स यहाँ पे रहे। रैंक की बात करें तो 94,306, 93,336 यहाँ पर रहे। एसटी कैटेगरी के लिए जो आपके मार्क्स रहे वो 355 एंड 354 रहे male candidate and female candidates के। लेकिन यहाँ पे अगर अदर कैटेगरी की बात करें जैसे वीजे कैटेगरी आपकी N T one, N T two और एन टी थ्री कैटेगरी की अगर मैं आपसे बात करूँ तो उनके कट ऑफ के लिए जो मेल कैंडिडेट्स के लिए वीजे कैटेगरी में 530 मार्क्स और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 520 मार्क्स यहाँ पे क्लोजिंग मार्क्स यहाँ पे रहे। एन टी वन कैटेगरी के लिए 496 एंड 494 मार्क्स, एन टी टू के लिए 556 एंड 556 सेम मार्क्स रहे। वहीं पे एन टी थ्री कैटेगरी की बात करें तो 572 और 570 मार्क्स यहाँ पर रहे। तो थोड़ा सा कट ऑफ में 10 से 15 मार्क्स का जो कट ऑफ है वहाँ पे इंक्रीजमेंट इस साल देखने को मिला है, क्योंकि लास्ट ईयर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जो क्लोजिंग था वो 518 मार्क्स तक भी कॉलेज का क्लोजिंग यहाँ पे देखने को मिला था। तो ये कुछ कट ऑफ यहाँ पर है। राउंड टू में क्या कट ऑफ रहेगा, जैसे ही राउंड टू स्टार्ट होगा उसका अलॉटमेंट डिक्लेयर किया जाएगा, हम आपको बता देंगे। ये पूरा का पूरा मैंने अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर और टेलीग्राम चैनल पर पब्लिश किया है, आपको लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ जाके उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.